अरे चिकू क्या हुआ तुम इतने दुखी के हों दोस्ट अरे यार मोटूलाल क्या बताऊं मैं तुमें मेरी जो साइकल है उस पे रस्ट यानी की जंग लगती जा रही है बहुत जादा खराब हो गई है मेरी साइकल अरे यार चीकू मुझे पका पता है कि इस सवाल का जवाब मन्नू भीया के पास होगा उन्हीं के पास चल कर पूछते हैं कि हम अपने लोहे की चीजों को जंग लगने से यानि की रस्ट लगने से कैसे बचा सकते हैं ये तो मैं तुम्हें बता दूँगा मोटू लाल और ची है सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं दो टाइप के चेंजिस के बारे में एक होते हैं फिजिकल चेंज और एक होते हैं कैमिकल चेंज फिजिकल चेंज के अंदर किसी भी सबस्टेंस की प्रॉपर्टी प्रॉपर्टीज के अंदर चेंज आता है जैसे कि उसकी शेप क उसके size के अंदर, उसके color के अंदर, उसके state of substance के अंदर और उसकी कुछ जो physical properties हैं उन्हीं के अंदर change आता है तो physical change, a physical change in which a substance undergoes a change in its physical property is called as a physical change तो physical change का मतलब क्या हो गया, एक easy example लेती हैं, जैसे कि एक can थी, आपने cold drink पिली और उसकी can को fake दिया अब ये जो can है, इसकी shape आपने change कर दी, तो ये क्या था, physical change था एक eyes है, जो की melt हो रही है, अब eyes कैसे थी, पहले solid थी, अब melt हो गई गर्मी के कारण, पानी के अंदर बदल गई तो अब ये liquid जैसी बन गई, तो हम लोग क्या बोलेंगे, इसकी क्या हो गया, its state have changed मतलब की solid से, वो liquid हो गई, अच्छा आपने अगर water को boil करा, तो पानी के अंदर बदल जाता है, gas के अंदर, water vapors के अंदर wood को आपने chop करा, लखडी को काट लिया, तो इसके अंदर क्या करा, आपने उसकी shape और size को change कर दिया, ठीक है, आपने paper को shred करा, paper को far दिया, same आपने उसके shape और size को change कर दिया, आपने glass को तोड दिया, तो उसके shape और size को भी आपने change कर दिया, ये सारी चीज़ें physical changes हैं, लेकि फिर chemical changes क्या होते हैं देखो chemical changes के अंदर generally हमें ये देखने को मिलता है कि chemical changes के अंदर एक या फिर एक से ज़्यादा new substance बन जाते हैं जैसे कि हमने iron, iron की rusting के अंदर देखा था जब जंग लगती है किसी भी लोहे की चीज के उपर तो एक rust नई तरीके की चीज बन गई जब हम wood को burn करते हैं हमने लकडियां जलाई तो एक नई तरीके की चीज बन जाती है आपने देखा ना बाद में जो राक राक बचती है पेपर को आपने कभी जलाया होगा तो उसके बाद में देखा पेपर कैसा turn हो जाता है completely black black में लेकिन अगर आपने उसी पेपर को फाड़ा द will get converted into ashes राक के अंदर बदल जाएगा जो कि एक नई तरीके की चीज है तो chemical changes के अंदर generally एक नई तरीके की चीजियों के अंदर बदल जाते हैं हमारे substance एक नई तरीके की चीज हमें मिल जाती है physical change के अंदर हमें same वही चीज रहती है बस उसका size, shape, color या फिस state change हो जाती है तो नहीं कर सकते हो और physical changes के अंदर कोई भी नई तरीके की चीज नहीं बनती जैसा भी मैंने आपको paper tier करके दिखाया कोई नहीं चीज नहीं बनी बस paper की जो size और shape थी वो change होगी फाड के मैंने change कर दी size और shape जो substance है उसकी chemical property same रहती है physical change के अंदर अच्छा chemical changes के अंदर क्या होत अगर आपने paper को burn कर दिया उसकी ashes बन गई राक बन गई तो अब आप उस change को reverse नहीं कर सकते एक या फिर एक से ज़्यादा नई substance form हो जाते हैं देखो जब मैं paper को burn कर रहा हूं तो gases भी release होती है कुछ तो अभी तो हमने बस paper को burn कर आ तो ashes मतलब राक मिल गई और साथ में कु new substance form हो आए उसकी different physical properties होंगी than original substance जैसे कि हमने paper को burn करा तो burn करने से पहले paper की कुछ और chemical properties होंगे और अब जो उसकी राक बनिया उसकी कुछ और chemical properties होंगे burning of magnesium ribbon तो अब हम लोग कुछ experiments देखने वाले हैं जो कि आपके book के according बहुत important है हम वो सारे topics cover कर रहे हैं जो आपके exam में आते हैं और जो भी आपकी book के अंदर present है तो एक जो यह topic है जो reaction है burning of magnesium ribbon इसे देखते हैं देखो हमने एक magnesium का ribbon लिया है उसको जलाया है जब आप उसे burn कर होगे तो white color की light निकलेगी और एक powdery ash मतलब की राख बच जाएगी बाद में यह powdery ash बची है ठीक है तो magnesium मतलब की mg plus oxygen is equal to magnesium oxide mgo बन जाएगा जो हमारा नए तरीके की जो substance होगा वो next अगर हम लोग dissolve करते हैं magnesium की ash को मतलब की magnesium oxide को यह जो magnesium की ash थी यही magnesium oxide है इसको water के अंदर पानी के अंदर घोल देते हैं तो क्या बन जाएगा magnesium hydroxide mg OH2 अच्छा सरी क्या यह equations याद करने की ज़रूरा होता है देखो example के लिए याद जरूर कर ले ना क्योंकि य important chemical reactions है जो exam में आते हैं next copper sulfate chemical reaction देखो copper sulfate chemical reaction के अंदर क्या होता है हमारे पास क्या होना चाहिए copper sulfate copper sulfate react करता है iron की किसी भी चीज़ के साथ तो हमने एक लोहे की कील ले लिया है iron nail ले लिया है उसे किसके अंदर डाला है copper solution के अंदर डाला है यह जो copper sulfate solution था इसके अंदर ड आप देखोगे कि बाहर निकालने के बाद इसका जो color है वो change हो गया यह brown color की हो गया iron nail जैसे हमने cu-so4 के बाहर निकाला है तो यह देखो इसका color brown color का हो तो when copper sulfate reaction reacts with iron जैसे ही इसने react करा इस iron की nail के साथ यह जो color था इसका change हो जाएगा from blue to green यह देखो यह जो blue color का solution है इसका color क जाएगा green क्योंकि अब क्या बन जाता है इसके अंदर iron sulfate copper sulfate के अंदर क्या बन जाएगा iron sulfate तो copper sulfate solution जो कि blue color का था इसके अंदर हमने क्या डाली थी एक iron की नेल लोहे की कील फिर क्या बना iron sulfate solution जो की green color का था और copper deposit हो गया जो की brown color का था हमारी iron की नेल के उपड़ यह ब्राउन कलर क्यों आया है क्योंकि इसके उपर copper deposit हो गया तो काफे simple सा reaction है इसको आप याद कर सकते हो इस equation को याद कर सकते हो अच्छे से clear हो जाएगा अब बात करते हैं rusting की यानि की जंग लगना एक बहुत बड़ी problem है यह किसी भी iron की चीज के उपर rust लग जाती है अच्छा iron का chemical name क्या है हर किसी का घर पर nickname होता है ऐसे ही जो भी हमारे chemicals होते हैं जो भी हमारे elements होते हैं जैसे iron है iron का भी एक short name है fe oxygen का short name है ओ तो देखो कितने इनके nickname कितने प्यारे प्यारे हैं अच्छा आपका क्या nickname है फटाफट comment section के अंदर comment करना मैं जानना चाता हूँ आप सब के nickname तो जब भी हम लोग iron यानि की fe और vapors भी present होते हैं तो जब ये सारी चीजें एक साथ react करते हैं तो अब हमारी form हो जाती है rust ये देखो जंग लग जाती है लोही के उपर कुछ ये iron जो है वो कुछ इस तरीके का बन जाता है iron oxide fe2o3 बन जाती है जिसे हम लोग rust बोलते हैं अच्छा ये rust कब form होती है it forms in the presence of both air and water तब ही rust form होगी अगर air और water होगा तो अगर air और water नहीं है तो rust form नहीं होगी rusting को हम लोग कैसे prevent कर सकते हैं by cutting the contact of either air और water अगर हम लोग air और water को iron के पास ना जाने दें तो उससे उसमें rust नहीं लगेगी तो क्या तरीके हैं देखो एक सबसे easy तरीका तो ये है कि हम लोग paint कर दें अब paint कर दिया तो न air touch कर पाएगे हमारे iron को न water को वो लोग touch करने जाएंगे तो किसे touch कर पाएंगे paint को तो हम लोग क्या करते हैं greasing, oiling, painting, galvanization का process यूज करके हमारे iron को save करते हैं अच्छा ये galvanization तो कुछ नया ही तरीका लग रहा है अगर हम लोग iron के उपर एक पतली सी layer zinc की चड़ा देते हैं उसी process को बोलते हैं galvanization याद रखने हैं आपको the process of depositing a layer of zinc on iron is called as galvanization exam के अंदर direct question आ सकता है what is galvanization तो direct ये answer आप लिख देना rusting को हम लोग क्या कर सकते हैं can also be checked by alloying iron with other element मतलब हम लोग क्या करें iron के उपर ऐसी ही और अलग-अलग elements की coating कर दें या फिर mix कर दें iron को अलग-अलग elements से तो उससे भी rusting prevent हो सकती है अच्छा कुछ ऐसे भी steel आता है मतलब एक ऐसे quality होती है steel की which is stainless which is made up of alloy of iron with carbon, chromium, nickel and manganese तो इन सब की usage से हम लोग एक ऐसा steel भी बना सकते हैं stainless होता है जिसमें जंग ना लगे ठीक है अब बात करते हैं crystallization की I hope आपको समझ में आया होगा कैसे rusting से चीज़ों को avoid कर सकते हैं crystallization देखो हमने copper sulfate solution लिया उसके अंदर हमने कुछ यह white color की चीज़े deposit होते हुई देखिए अच्छा यह जो white color की चीज़ें यह क्या चीज़ें यह जो white color की चीज़ें यह crystals होते हैं तो crystallization is a example of physical change physical change की वज़े से यह crystals form होते हैं और crystallization की वज़े से हम लोग purification कर पाते हैं कुछ substances का तो बस इतना ही पढ़ना आपको crystallization care related clear होगा I hope आपको यह तो आपको देने हैं तीन example जिससे हम लोग rusting को avoid कर सकते हैं जो मैंने अभी उपर answers दिया उसमें से भी देख सकते हो आपको यह notes चाहिए जो कि बहुत useful होने वाले हैं आपके लिए तो simply आपको एक चीज़ करनी है subscribe के साथ में join का बटन है subscribe करो channel को उसके साथ में join का बटन है उस पे click करो और member बनो member बनने के साथ आपको notes मिलने वाले हैं sample paper मिलने वाले हैं मतलब इस chapter से related जो भी important question exam में आते ही आते हैं यह जरूर आएंगे वो आपको sample paper में मिल जाएंगे साथ ही में आप member बनते हो तो आपको shout out भी मिलेगा एक और benefit है ठीक है so thank you so much for watching this video channel को like करो इस video को like करो channel को subscribe करो और अपने दोस्तों के साथ इस video को share जरूर करना share क्यों करना because sharing is caring see you in the next video by battle then manu से ज्यान लेते रहो झाल